हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई योटूब चैनल, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि घर पर मौजूद कुछ चीजों का इस्तमाल करके आप अपनी स्किन पर किस तरीके से कसावट ला सकती हैं, आज के टाइम में बहुती कम उम्र में स्किन ल रखना चाहिए, आप अपने किचन में मौजूद बस कुछी चीजों की मदद से आपनी स्किन की केर कर सकते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्किन टाइटनिंग फेस बैक बनाना, इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए बेसन, बेसन में स्किन को टाइट करने औ आप बेसन का यूज कर सकते हैं बेसन के रेगुलर इस्तमाल से स्किन टाइट होती है और दीरी दीरे तवचा की रंगत में भी सुधार आता है इसके बाद हम इसमें एड़ कर देंगे ऐलोवेरा जेल एलोवेरा के इस्तमाल से स्किन पर होने वाले फाइन लाइन जूरियां क को सुधारता है और टैनिंग को भी रिमूव करता है इसके बाद इसमें एड़ कर देना है आधा चमच हनी हनी के इसमाल से फेस की क्लिंजिंग होती है और एजिंग की प्रॉब्लम भी दूर होती है शेहद में कई विटामिन, मिलरन, अमीनो एसिड और नैच्रल हीलिंग व अब इसके बाद इसमें एड़ कर देना है एक विटामिन E का कैपसूल विटामिन E कैपसूल एंटी ऑक्सिडंट से बरपूर होता है जो स्किन पर समय से पहले आने वाली जूरियों को खत्म करता है और डेमेज हुई स्किन को रिपेर करता है विटामिन E कैपसूल के इसमा दाग दब्बे और एक्ने की समस्या भी खत्म होती है इसके बाद इन सभी चीजों को बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और एक पैक तयार कर ले फेस पैक लगाने से पहले अपने फेस को अच्छे से वाश कर ले अब इसे अपने फेस पर अच्छी तरह से लगा रहने दे और फिर अपने face को wash कर ले और इसके बाद face को moisturize कर ले best result के लिए हफते में एक से दो बार आप इसका use कर सकते हैं इसके इसमाल से skin soft होती है दाग धब्बे कील मुहा से दूर होते हैं और साथी यह skin को tight कर जुडियों से छुटकारा दिलाता है आप एक बार इसे try जरूर करें और result मेरे साथ जरूर share करें तो यही थी मेरी आज की वीडियो, अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को like कीजीगा, share कीजीगा और चैनल को भी subscribe जरूर करें मिलती हूँ ऐसी और भी informative वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much